Hello friends, Shashi Aggarwal channel के अंदर मैं doctor Shashi Aggarwal welcome you all. आज का जो हमारा सब्जेक्ट है that is the business law, और जिसके अंदर we are going to cover the, uh, जो चैप्टर है that is the offer and acceptance. इस वीडियो के अंदर we are going to understand what are the essentials of a valid offer and what are the essential of a valid acceptance. अगर आपको मेरा ये एफर्ट सही लगता है तो do like my video, इसको शेयर कीजिए और मेरे चैनल Shashi Aggarwal को सब्सक्राइब कीजिए। So this is my app eduCEM app, जिसको आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। ये जो ऐप है commerce, economics and management students को काफ़ी सारा फ्री स्टडी मटेरियल और काफ़ी सारे मॉक टेस्ट प्रोवाइड करती है, और इसी तरह काफ़ी सारे COMMERCE, ECONOMICS AND MANAGEMENT के स्ट्रक्चर कोर्सेज अवेलेबल हैं और BUSINESS LAW का भी स्ट्रक्चर कोर्स यहाँ पे अवेलेबल है। अदरवाइज़ आप अपना कस्टमाइज सिलेबस दे के भी अपना कस्टमाइज कोर्स जो है डेवलप करवा सकते हो। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि what is the meaning of contract. हमें पता है एग्रीमेंट है जो कि लॉ के अंदर इन्फोर्सेबल होता है, वही एग्रीमेंट जिसको हम लीगली इन्फोर्स कर सकते हैं कॉन्ट्रैक्ट कहलाते हैं। एग्रीमेंट जो है एक वाइडर टर्म है, इसके अंदर सोशल डोमेस्टिक एग्रीमेंट भी आ जाते हैं, बट वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं होते। वही एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट होते हैं जो लीगली इन्फोर्सेबल होते हैं। एग्रीमेंट का मतलब होता है एक पार्टी ऑफर देती है, दूसरी पार्टी उसको एक्सेप्ट करती है। एग्रीमेंट का मतलब होता है कि every promise and every set of promise forming the consideration for each other. जैसे ए बी से कहता है कि तू मेरी पिक्चर पेंट कर दे, मैं तुझे बदले में 200 दूंगा, तो बी जो है ए की पिक्चर पेंट करेगा, उसके बदले में उसको 200 मिलेंगे, और उसी तरह ए जो है वो 200 देगा, उसके बदले में उसकी पिक्चर पेंट हो जाएगी। प्रपोजल का मतलब होता है कि पार्टी जो है ऑफर देती है, दूसरी पार्टी उसको एक्सेप्ट कर लेती है और वहाँ पे वो जाके जो है एग्रीमेंट या प्रपोजल बन जाता है। एग्रीमेंट का मतलब होता है कि एक पार्टी ऑफर देती है, दूसरी पार्टी उसको एक्सेप्ट एक्सेप्ट करती है। जो पार्टी ऑफर देती है उसको हम ऑफरर कहते हैं, और जो पार्टी उसको जिसको ऑफर दी जाती है उसको ऑफरी कहा जाता है। तो ऑफर मीन्स जब भी हम कॉन्ट्रैक्ट का स्टार्टिंग पॉइंट जो होता है that is the offer. तो सेक्शन टू ए डिफाइन करता है कि when one party signifies to another his willingness to do, कि जब एक पार्टी जो है दूसरी पार्टी को अपनी प्रपोजल देती है कोई काम करने के लिए, या abstain from doing anything with a view to obtaining the assent of that other to such act और एब्सटेंस, या वो कहती है कि ये काम ना कर, तो वहाँ पे वो उसकी कंसेंट लेना चाहती है। जैसे ए बी को कहता है कि तू मेरी बाइक परचेज कर ले फॉर 50,000, तो वहाँ पे वो अपनी इंटेंशन बता रहा है कि मैं अपनी बाइक तुझे सेल करना चाहता हूँ। तो दूसरी सिचुएशन के अंदर क्या है कि जैसे ए ने बी के पैसे देने हैं लेकिन वो मैच्योरिटी डेट पे नहीं दे पाता, तो बी जो है उसको स्यू करना चाहता है, तो ए कहता है कि भाई तू मुझे स्यू ना कर, मैं तुझे 6% इंटरेस्ट पे पहले वापस करने थे, अब मैं तुझे 8% पे दूंगा, पर तू मेरे पे मुकदमा ना कर। तो ये है एब्स्टिनेंस के लिए उसने उसको प्रपोजल दिया है कि तू कोर्ट में ना जा, मैं तुझे जो है 2% एक्स्ट्रा इंटरेस्ट पे करूँगा।
तो यहाँ पे जो पर्सन प्रपोजल देता है उसको प्रपोजर कहते हैं या ऑफर कहते हैं, और जिस व्यक्ति को हम प्रपोजल देते हैं उसको हम ऑफरी कहते हैं। तो यहाँ पे देखो जो पर्सन जो है it he is called the proposer और ऑफरर। तो यहाँ पे जिसको दी जाती है उसको ऑफरी कहा जाता है। प्रपोजल जो होती है कि जैसे हमारी विल या इंटेंशन को डिपिक्ट करती है। जो पर्सन प्रपोजल दे रहा है वो बताता है कि ये जो टर्म्स है इसके ऊपर मैं आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट करना चाहता हूँ। और इसके अंदर क्या है कि दूसरी पार्टी जिसको ऑफ़र दी जाती है तो अगर वो भी उसको एक्सेप्ट कर लेती है तो it means कि वो भी कॉन्ट्रैक्ट करना चाहती है उन्हीं सेम टर्म्स एंड कंडीशन पे। तो सेक्शन टू ए जो है हमें तीन एसेंशियल एलिमेंट के बारे में बताता है, expression of willing to do something और नॉट टू डू समथिंग। और यहाँ पे जो ऑफर है ये जो विलिंगनेस टू do और नॉट टू डू समथिंग ये हम दूसरे व्यक्ति को एक्सप्रेस करते हैं। और वहाँ पे हमारा जो पर्सन होता है, इंटेंशन होता है कि हमने उस व्यक्ति की कंसेंट लेनी होती है एक्ट या एब्स्टिनेंस के लिए। तो essential element of valid offer है कि जो भी हम प्रपोजल देते हैं वो हमने ऑफरी को कम्युनिकेट करनी है। अगर वो कम्युनिकेट नहीं होती तो डेफिनेटली वो वैलिड ऑफर नहीं होती। और यहाँ पे हमारी जो इंटेंशन है वो लीगल रिलेशन क्रिएट करने की होनी चाहिए, और जो हम ऑफ़र देते हैं वो वेग नहीं होनी चाहिए, डेफिनेट होनी चाहिए, सर्टन होनी चाहिए। जैसे मैं बहुत सारे ऑयल के अंदर डील करता हूँ, अगर मैं किसी को ऑफ़र देता हूँ कि मैं तुम्हें हंड्रेड टन ऑयल जो है सप्लाई करूँगा, तो ये जो ऑफ़र है that is not clear and certain. तो नेसेसरी पॉइंट है कि जनरल ऑफ़र भी हो सकती है जब हम पूरे पब्लिक को जो है ऑफ़र देते हैं। स्पेसिफिक ऑफ़र होती है जब हम एक पर्टिकुलर पर्सन को ऑफ़र देते हैं तो वही व्यक्ति उसे एक्सेप्ट कर सकता है। और ऑफ़र और इनविटेशन टू ऑफ़र के बीच में डिफरेंस होता है। स्टैंडिंग ऑफ़र भी हम करेंगे। तो यहाँ पे जो ऑफ़र है कि किस तरह से काइंड्स ऑफ ऑफ़र जो है, जनरल ऑफ़र है, स्पेसिफिक ऑफ़र है। जनरल ऑफ़र जो है पूरी वर्ल्ड को की जाती है, स्पेसिफिक ऑफ़र एक स्पेसिफिक पर्सन को की जाती है। ऑफ़र जो है एक्सप्रेस भी हो सकती है, वर्बल और रिटन फॉर्म में भी हो सकती है। इम्प्लाइड जो होती है हमारे एक्शन या बिहेवियर से होती है। तो ऑफ़र जो एक्सप्रेस के जैसे ए बी को कहता है कि तू मेरी पिक्चर पेंट कर दे, बोल के कहता है और मैं तुझे टू हंड्रेड दूँगा, तो यहाँ पे उसने एक्सप्रेस बाय बोल के जो है बाय स्पोकन वर्ड्स के द्वारा अपना प्रपोजल दिया है। रिटर्न फॉर्म में होता है कि जब हम रिटर्न में किसी को प्रपोजल भेजते हैं। Express offer is one which is made by spoken words और रिटर्न फॉर्म। इम्प्लाइड ऑफर होती है which is gathered from the conduct of the party और the circumstances of the case, कि जो हमारे बिहेवियर से पता चलती है। जैसे एक चलती हुई बस है, अगर वो बठिंडा जा रही है तो वहाँ पे क्या है कि वो हमें जब हम उसके अंदर बैठ जाते हैं तो इट मीन्स कि हमने उसके ऑफ़र को एक्सेप्ट कर लिया। और ऑफ़र जो है हम एक पर्टिकुलर पर्सन को भी कर सकते हैं, पर्टिकुलर ग्रुप और बॉडी ऑफ पर्सन को भी कर सकते हैं और पब्लिक को भी कर सकते हैं।
स्पेसिफिक OFFER और जनरल OFFER. जब हम OFFER एक स्पेसिफिक पर्सन को करते हैं तो वो स्पेसिफिक OFFER कहलाती है, वही स्पेसिफिक पर्सन उसको ACCEPTANCE दे सकता है, कोई और थर्ड बंदा उसकी ACCEPTANCE नहीं दे सकता। और जब हम OFFER पूरी दुनिया को देते हैं तो ये जनरल OFFER कहलाती है। तो इसके अंदर एक बड़ा ही फेमस केस है Carlill versus Carbolic Smoke Ball Company. एक कंपनी जो है न्यूज़पेपर के अंदर एडवर्टीज़ करती है कि जो भी कोई स्मोक बॉल्स जो है गिवन इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक कंज्यूम करेगा, अगर उसको इसके बावजूद भी इन्फ्लुएंजा हो जाता है तो उसको रिवॉर्ड दिया जाएगा। मिसेस कार्लाइल जो है वो स्मोक बॉल्स को यूज़ करती है according to the printed direction, but उसके बावजूद भी उसको इन्फ्लुएंजा हो जाती है, तो वो कहते हैं कि मुझे रिवॉर्ड दिया जाए। तो वहाँ पे कोर्ट कहती है कि ये जनरल OFFER है तो पब्लिक के अंदर से कोई भी बंदा जो है इसकी टर्म्स एंड कंडीशंस को कंप्लाई करके एक्सेप्ट कर सकता है, तो उसको रिवॉर्ड देना बनता है। OFFER जो है that is different from invitation to offer. जैसे न्यूज़पेपर के अंदर ऐड आती है कि फ़लाने दिन सेल लगेगी और वहाँ पे हम जाते हैं तो सेल नहीं होती, तो वो इनविटेशन टू OFFER होता है। इसी तरह जैसे हम किसी शोरूम के अंदर जाते हैं तो वहाँ पे चीज़ें प्राइस टैग के साथ डिस्प्लेड होती हैं, तो वो भी इनविटेशन टू OFFER होती है। और उसी तरह जब नेगोशिएशन, नेगोशिएशन चल रही होती है तो उसमें हम इंफॉर्मेशन कम्युनिकेट करते हैं तो वो भी इनविटेशन टू OFFER होता है, वो OFFER नहीं होती। जैसे कोई पूछे कि आपके घर की प्राइस क्या है तो आप बताते हो दस लाख है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपने दस लाख की उसको OFFER दी है। या हम जैसे कोई कैजुअल इंक्वायरी करते हैं, जब प्रॉस्पेक्टस जो है पब्लिक को कहता है कि शेयर जो है सब्सक्राइब करो, तो वो भी इनविटेशन टू OFFER होता है। जैसे कोई कैटलॉग है, जैसे एमवे का है या एवियन का है या ऑरिफ्लेम का है, तो उसके अंदर ये जो कैटलॉग होते हैं ये भी इनविटेशन टू OFFER होते हैं। और उसी तरह जो टेंडर के लिए इनविटेशन होता है वो भी जो है इनविटेशन टू OFFER होता है, OFFER नहीं होता। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि these are the essentials capable of creating legal relation, must be certain, definite and not vague, must be communicated to the offeree, must be made with a view to obtaining the assent of the other party, may be conditional, invitation to offer is not an offer. तो these are the essentials of a valid offer के OFFER जो है ऐसी होनी चाहिए जहाँ पे लीगल रिलेशन क्रिएट करने की इंटेंशन हो। जैसे बालोफर वर्सेस बालोफर के अंदर क्या था कि हस्बैंड और वाइफ के बीच में डोमेस्टिक एग्रीमेंट था, तो वहाँ पे कोई इंटेंशन लीगल रिलेशन क्रिएट करने की नहीं थी। OFFER जो है सर्टन होनी चाहिए, डेफिनेट होनी चाहिए, वेग नहीं होनी चाहिए कि जो क्लियर ना हो। जैसे टेलर वर्सेस पोरिंगटन के केस में होता है कि एक कहता है कि मैं तेरा घर किराए पे ले लूँगा 85 pound, provided the house is properly renovated, repaired and drawing rooms were totally decorated as per the present style. तो ये जो है टर्म्स एंड कंडीशन बड़ी वेग है।
ऑफ़र जो है ऑफरी को कम्युनिकेट होनी चाहिए। अगर वो कम्युनिकेट नहीं होती तो वो वैलिड ऑफ़र नहीं मानी जाती। जैसे लालमन शुक्ला वर्सेस गौरीदत्त के केस में होता है कि डी का जो नेफ्यू है वो खो जाता है, तो वो अपने सर्वेंट पी को भेजता है कि भाई जाओ मेरे नेफ्यू को ढूंढ के लाओ। तो डी जब वो उसका सर्वेंट चला जाता है तो वहाँ पे वो रिवॉर्ड अनाउंस करता है कि पाँच सौ रुपये का रिवॉर्ड दिया जाएगा। उसका सर्वेंट जो है नेफ्यू को ढूंढ लाता है और रिवॉर्ड माँगता है, तो वहाँ पे उसका क्लेम रिजेक्ट हो गया क्योंकि उसको ऑफ़र कम्युनिकेट नहीं की गई थी। जब उसको ऑफ़र कम्युनिकेट नहीं की गई तो वो उसको एक्सेप्ट भी नहीं कर सकता। ऑफ़र जो है कंडीशनल भी हो सकती है, ऑफ़र के अंदर कुछ कंडीशंस भी हो सकती हैं, इसको हम उन्हीं कंडीशंस के तहत एक्सेप्ट करना पड़ेगा। प्रोवाइडेड कि जब ऑफ़र कंडीशनल होती है तो जो कंडीशंस हमने लगाई हैं वो उस वक्त हमें at the time of offer बतानी चाहिए। अगर वो नहीं बताते तो वो कंडीशंस वैलिड नहीं है। थॉमसन वर्सेस एलम रेलवे के केस में हुआ है कि जैसे ए एक अनएजुकेटेड व्यक्ति था, उसने घूमने फिरने के लिए एक्सकर्जन टिकट ली रेलवे के अंदर, उसके अंदर लिखा था पीछे देखो कंडीशंस के लिए, तो वन ऑफ द कंडीशन था कि अगर पैसेंजर को कोई पर्सनल इंजरी हो जाती है तो रेलवे कंपनी उसके लिए लायबल नहीं है। तो यहाँ पे ए इंजर हो गया, तो यहाँ पे उसने केस किया, तो कोर्ट ने कहा कि यहाँ पे लिखा हुआ था पीछे कंडीशंस देखो, तो उसको देखनी चाहिए थी, ये कोई प्ली नहीं है कि मैं अनएजुकेटेड हूँ, तो वो डैमेजेस नहीं रिकवर कर सकता था। ऑफर के अंदर ऐसी भी कोई टर्म नहीं होनी चाहिए कि non compliance of which would amount to acceptance. जैसे ए बी को ऑफर देता है कि मैं तुझे अपनी बाइक जो है थर्टी थाउजेंड में सेल करना चाहता हूँ, अगर मेरा मुझे तेरा रिप्लाई नेक्स्ट मंडे तक ना मिला तो मैं अज्यूम करूँगा कि आपने ऑफ़र को एक्सेप्ट कर लिया। तो ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए। ऑफ़र जो है यहाँ पे हम दूसरे पार्टी की कंसेंट लेना चाहते हैं। जैसे क्लब में बैठे हुए हैं तो ए बी को कहता है कि मैं अपना घर जो है बीस लाख में सेल करना चाहता हूँ हँसते हुए, और बी अगले दिन उसके घर में बीस लाख लेके पहुँच जाता है क्योंकि यहाँ पे उसकी इंटेंशन ही नहीं है अपने घर को सेल करने के लिए। और उसी तरह ऑफ़र लेप्स हो सकती है अगर ऑफरर या ऑफरी की डेथ हो जाती है बिफोर ACCEPTANCE, और अगर वो स्पेसिफाइड टाइम या रीजनेबल टाइम पीरियड के अंदर एक्सेप्ट नहीं किया जाता तो ऑफ़र ख़त्म हो जाती है। जैसे ऑफ़र को एक्सेप्ट करने का टाइम था with in ten days, but अगर टेन डेज़ के अंदर उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाता तो ऑफ़र ख़त्म हो जाती है। और डिपेंड करता है सर्कमस्टांसेस के ऊपर। जैसे क्या है कि शेयर जो थे जून के लिए, जून के अंदर अप्लाई किए थे, लेकिन अलॉटमेंट जो है उसको नवंबर में होती है। तो यहाँ पे क्या है कि देखो यहाँ पे ये वैलिड जो है बेसिकली क्या है ACCEPTANCE नहीं है। Five month has been held to be unreasonable delay in accepting an offer to buy shares in a company. और उसी तरह ऑफरी जो है अगर वो वैलिड ACCEPTANCE नहीं देता अपनी कंडीशन साथ में लगा देता है, और ऑफर जो है रेवोकेशन उसके ACCEPTANCE से पहले रेवोकेट भी हो सकती है।
Invitation to offer is not offer, क्योंकि यहाँ पे जो एम है that is to circulate the information. अगर हम किसी शॉप में जाते हैं, वहाँ पे चीज़ें डिस्प्लेड है, प्राइस टैग लगा हुआ है, तो वो इनविटेशन टू ऑफ़र है। जो चीज़ हमें पसंद आती है हम लेके उसको जो काउंटर पे जाते हैं तो हम ऑफ़र देते हैं। और उसी तरह जब पर्सन इनविटेशन टू ऑफ़र देता है तो यहाँ पे जो है दूसरे व्यक्ति की कंसेंट नहीं लेना चाहता, वो इन्फॉर्मेशन स्प्रेड कर रहा है कि फ़लाने डेट को सेल लगेगी। अगर वहाँ पे आप पहुँच जाते हो, सेल नहीं लगती, तो आप उसको स्यू नहीं कर सकते क्योंकि वो इनविटेशन टू ऑफ़र है। स्टैंडिंग ऑफ़र होता है कि वहाँ गुड्स एंड सर्विसेज जो होती हैं एक लंबे समय के लिए चाहिए होती है। फर्म जो है टेंडर इनवाइट करती है एज एन स्टैंडिंग ऑफ़र, जो कि कंटिन्यूइंग ऑफ़र होती है। An offer for the continuous supply of certain article at a certain rate over a definite period is called a standing offer. Such offer जो है चाहे एक्सेप्टेड हो जाती है बट कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता जब तक कि एक्चुअल ऑर्डर नहीं प्लेस किया जाता। Acceptance of standing offer has the effect that when the goods and services are required and order is placed, तब कॉन्ट्रैक्ट बनता है, अदरवाइज जो है कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनता। काउंटर ऑफर होती है जब हम ओरिजिनल ऑफर को रिजेक्ट करके उसकी जगह पे न्यू ऑफर देते हैं। जैसे हाइड वर्सेस रेंच के केस में होता है कि ए जो है बी को ऑफर देता है कि मैं अपना जो फार्म है वो वन थाउजेंड पाउंड में सेल करना चाहता हूँ। बी कहता है कि मैं नाइन फिफ्टी में लूँगा। तो यहाँ पे देखो क्या है कि ओरिजिनल ऑफर को आपने रिजेक्ट कर दिया, फिर ए उसको रिजेक्ट कर देता है, बी कहता है मैं वन थाउजेंड पाउंड देने को तैयार हूँ, तो ए अगेन रिफ्यूज़ कर देता है। तो यहाँ पे कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है क्योंकि यहाँ पे ओरिजिनल ऑफर रिजेक्ट हो गई, ओरिजिनल ऑफर लैप्स हो गई, तो उसके बाद उसने जो दी है फ्रेश ऑफर दिया है कि मैं तुझे वन थाउजेंड पाउंड पे करूँगा, तो वो ए एक्सेप्ट नहीं करता, तो वहाँ पे एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनता। क्रॉस ऑफर होती है कि जब दो पार्टी एक दूसरे को आइडेंटिकल ऑफर प्रोवाइड करती हैं बट उनको पता नहीं होता। टू ऑफर जो एक दूसरे को क्रॉस करती है वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं होती। डी पी को लिखता है 28 नवंबर 1971 को कि मैंने अपना जो है 800 टन ऑफ आयरन जो है आपको 6900 पर टन के हिसाब से, अ, सेल करना है। सेम डे पी जो है डी को लिखता है कि मैं 800 टन ऑफ आयरन जो है एट द रेट ऑफ 69 खरीदना चाहता हूँ। तो ये क्रॉस ऑफर है, एक दूसरे की OFFER & ACCEPTANCE नहीं है। और उसी तरह क्या है कि जब हम COMMUNICATION करते हैं या नेगोशिएशन करते हैं, उस द्वारा कोई इन्फॉर्मेशन मांगते हैं तो वो ऑफ़र नहीं होती। तो हार्वे वर्सेस फेसे की केस में तीन, अ, टेलीग्राम शेयर हुई। Will you sell your bumper hall pen, कि क्या तुम अपना बम्पर हॉल पेन जो कि रियल एस्टेट का नाम था सेल करोगे, और उसकी लोएस्ट प्राइस बताओ। तो फेसे ने हार्वे को कहा कि इसकी लोएस्ट प्राइस जो है 900 पाउंड है। तो उसके बाद हार्वे लिखता है कि ठीक है, we are ready to purchase your bumper hall pen for 900 pound. तो यहाँ पे देखो वो इन्फॉर्मेशन सप्लाई कर रहा है, वो उसको ऑफर या ACCEPTANCE नहीं है, तो यहाँ पे कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन सप्लाई की गई है, यहाँ पे जो है कोई ऑफर नहीं दी गई।
बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन होती हैं वो पहले से ही कॉन्ट्रैक्ट जो है प्रिंट करवा लेती हैं। तो ये जो स्टैंडर्डाइज कॉन्ट्रैक्ट होते हैं इसके अंदर बहुत सारी टर्म्स एंड कंडीशन होती हैं और जिसके अंदर क्या होता है कि उस फर्म की लाइबिलिटी को काफ़ी लिमिटेड किया होता है। इंडिविजुअल को ये कॉन्ट्रैक्ट साइन करने पड़ते हैं। तो कोर्ट्स ने बहुत सारे प्रोटेक्टिव मेजर जो है अडॉप्ट किए हैं कि जो अनरीजनेबल टर्म्स हैं उनको एक्सक्लूड किया जाएगा। कई बार कॉन्ट्रैक्ट के अंदर स्पेशल टर्म्स होती हैं तो ये at the time of offer बतानी चाहिए। अगर ऑफ़र के बाद बताते हैं तो वो वैलिड नहीं होती। जैसे Olley versus Marlborough court limited के केस में होता है कि हो, एक बंदा होटल का रूम बुक करवाता है और वहाँ पे जब जाता है तो वहाँ पे एक नोटिस लिखा होता है होटल के कमरे के अंदर कि अगर क्लाइंट्स की गुड्स खो जाती हैं तो हम इसके लिए ज़िम्मेवार नहीं हैं। तो उस व्यक्ति की चीज़ें खो जाती हैं तो वो कहते हैं कि हम रिस्पॉन्सिबल नहीं हैं। तो वहाँ पे वो होटल जो है रिस्पॉन्सिबल है क्योंकि ये नोटिस इफेक्टिव नहीं है, क्योंकि जब जब ये ऑफ़र मतलब एट द टाइम ऑफ जो है होटल का जब किराया लिया, कमरा लिया गया तो उस वक्त ये चीज़ें बताई नहीं गई थी। Now we will understand what are the essential of a valid acceptance. अगर आपको मेरा ये एफर्ट सही लगता है तो डू लाइक माई वीडियो और इसको एक्सेप्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि देखो पहले हम ऑफ़र करते हैं तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट स्टेज होती है उसको एक्सेप्ट करने की। अगर ऑफ़र को एक्सेप्ट कर लिया जाता है तब हम कहते हैं कि ये प्रपोजल बन गया है, ये एग्रीमेंट बन गया है। जैसे ए जो है बी को ऑफ़र देता है I want to sell my bike for rupees twenty thousand और बी उसको एक्सेप्ट करता है कि yes I am ready to buy your bike for rupees twenty thousand. तो यहाँ पे देखो जब ऑफ़र एक्सेप्ट हो जाती है तब वहाँ पे जाके जो है एग्रीमेंट डेवलप होता है। When the person to whom the proposal is made signifies assent, it is an acceptance of the proposal. Section 2B कहता है कि accepted proposal जो है वो promised agreement बन जाता है। देखो जब ACCEPTANCE दे दी जाती है फिर हम OFFER को रिवोक नहीं कर सकते, OFFER को विड्रॉ नहीं कर सकते। और उसी तरह जब जो है OFFER को एक्सेप्ट कर लिया जाता है तो दोनों पार्टी, जैसे ए ने बी को कहा कि मैंने तुझे अपना बाइक सेल करना है ट्वेंटी थाउजेंड में, ए को बी को बाइक सेल करना पड़ेगा और बी को उसका बदले में ट्वेंटी थाउजेंड देना पड़ेगा। ACCEPTANCE जो है OFFER को उसी तरह से है जैसे हम एक ट्रेन ऑफ गन पाउडर है, जब हम उसको आग लगा देते हैं तो उसके बाद खाक बचता है। तो उसी तरह जब OFFER को एक्सेप्ट कर लिया जाता है तो उसके बाद हम OFFER को विड्रॉ या रिवोक नहीं कर सकते। ACCEPTANCE एक्सप्रेस होती है जब इसको स्पोकन वर्ड या रिटन के रूप में एक्सप्रेस किया जाता है। इम्प्लाइड होती है कि जब इसको कंडक्ट से, जैसे आप होटल के अंदर जाते हो और वहाँ पे चाय का ऑर्डर देते हो तो ऑब्वियसली आपने होटल की जो OFFER है उसको एक्सेप्ट कर लिया, अब आपको चाय भी पी लिया, आपको पैसे भी देने पड़ेंगे।
देखो यहाँ पे क्या है कि जब किसी पर्टिकुलर पर्सन को ऑफर दी जाती है तो वही एक्सेप्ट कर सकता है, लेकिन जब जनरल ऑफर पूरी पब्लिक को दी जाती है तो उसमें से कोई भी बंदा जो है इसकी टर्म्स एंड कंडीशन को पूरा करके कर सकता है, जैसा कि हमने बिगिनिंग के अंदर Carlill versus Carbolic Smoke Ball Company किया था। तो अब हम यहाँ पे देखते हैं कि ये जो ऑफर है, जैसे बॉल्टन वर्सेस जॉन का केस है, डी का ए फर्म के साथ अकाउंट था बट वो फर्म अब बी के पास चली गई है। तो डी को इस बात की नॉलेज नहीं थी, डी अपना ऑफर जो है ओल्ड ए फर्म को भेजता है बट उसको बी एक्सेप्ट करती है और गुड्स भेज देती है और बाद में वो डी को स्यू करती है प्राइस के लिए। तो कोर्ट कहती है कि यहाँ पे बी और डी के बीच में कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, क्योंकि जो ऑफर थी वो ए को दी गई थी तो ए ही उसको एक्सेप्ट कर सकता था, बी उसको एक्सेप्ट नहीं कर सकता था। तो these are the essential of a valid acceptance कि ACCEPTANCE जो है that should be absolute and unconditional, कि जब हमने ACCEPTANCE देनी है तो ये नहीं कि उसके साथ हम कुछ कंडीशंस लगा दें एब्सोल्यूट टर्म्स के अंदर। जहाँ पे जैसे नीली वर्सेस मैरिट के केस में हुआ, एम एन को कहता है कि तू भाई मेरी, मैं तुझे अपनी ज़मीन सेल करना चाहता हूँ यूएस डॉलर टू एटी में। एन क्या करता है, एक्सेप्ट कर लेता है, अगले दिन उसके घर पहुँच जाता है थर्टी डॉलर का चेक लेके और रेस्ट कहता है मंथली इंस्टॉलमेंट। तो यहाँ पे जो ACCEPTANCE है that is with subject to condition कि मैं इंस्टॉलमेंट में पे करूँगा, एब्सोल्यूट नहीं है तो ये वैलिड ACCEPTANCE नहीं है। उसी तरह ACCEPTANCE जो है that should be totally absolute. जैसे हाइड वर्सेस रेंच के केस में होता है, ए उसको कहता है कि मैंने अपना फार्म जो है तुझे सेल करना है वन थाउजेंड में, बी कहता है कि वो परचेज करेगा नाइन फिफ्टी पाउंड के अंदर। तो यहाँ पे देखो क्या है कि अपनी ACCEPTANCE पे कंडीशन लगा दी कि मैं तो इतने में खरीदूंगा। लेटर ने ही agree to purchase for pound one thousand, तो ए जो है उसको रिफ्यूज़ कर देता है। तो यहाँ पे बी ए को स्यू करता है स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के लिए। कोर्ट कहती है कि यहाँ पे वैलिड ACCEPTANCE नहीं थी, ऑफर दी गई लेकिन आपने ACCEPTANCE दी विद कंडीशन, तो ये एक वैलिड ACCEPTANCE नहीं है और उसके बाद आपने काउंटर ऑफर दे दी। ACCEPTANCE को कम्युनिकेट करना ज़रूरी है। अगर आप किसी चीज़ को एक्सेप्ट करते हो तो ऑफर को बताना ज़रूरी है कि मैंने आपकी ऑफर को एक्सेप्ट कर लिया है। पावल वर्सेस ली की केस में होता है कि जैसे एक व्यक्ति होता है ए, उसने स्कूल के अंदर हेडमास्टर के लिए अप्लाई किया होता है, बोर्ड ऑफ मैनेजर वहाँ पे रेजोल्यूशन पास करते हैं कि इसको हेड ए को हेडमास्टर बनाना है। तो one of the board manager जो है ए को बता देता है, but later on some other person was kept. तो ए जो है स्कूल के ऊपर केस कर देता है। तो तो कोर्ट कहता है कि भाई तुझे जो तेरी ऑफ़र को उन्होंने एक्सेप्ट किया था वो कम्युनिकेट ही नहीं किया गया, जब कम्युनिकेट ही नहीं किया तो तुम केस नहीं कर सकते। उसी तरह फेल्ट हाउस वर्सेस बिंडले के केस में होता है कि एफ जो है अपने नेफ्यू को कहता है कि मैं तुझे थर्टी पाउंड और फिफ्टीन सेंट प्रोवाइड करूँगा, तू मुझे अपना हॉर्स सेल कर दे।
और अगर मैं तेरे से कोई नहीं सुनूँगा तो हॉर्स मेरा होता है। नेफ्यू जो है रिप्लाई नहीं देता, बट वो अपना जो ऑक्शनर होता है उसको कहता है कि यही घोड़ा नहीं सेल करना, बट ऑक्शनर गलती से सेल कर देता है। तो यहाँ पे क्या है कि देखो यहाँ पे क्योंकि चाहे नेफ्यू अपने अंकल को सेल करना चाहता था बट उसने कम्युनिकेट नहीं किया, तो ये वैलिड ACCEPTANCE नहीं है। मेंटल ACCEPTANCE और अनकम्युनिकेटेड असेंट जो होती है वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनती। Acceptance must be made within a reasonable time, कि अगर हमने जैसे मान लो ऑफर दी जाती है कि टेन डेज़ के अंदर आपने इसको एक्सेप्ट करना है, अगर टेन डेज़ के बाद आप एक्सेप्ट करते हो तो वो वैलिड ACCEPTANCE नहीं है। बट अगर वहाँ पे टाइम स्पेसिफाइड नहीं किया हुआ तो वो रीजनेबल सर्कमस्टांस, तो वो सर्कमस्टांसेस के ऊपर डिपेंड करता है कि रीजनेबल टाइम पीरियड है या नहीं है। जैसे लीडिंग केस है Ramsgate Victoria hotel company versus Montefiore, a person जो है शेयर के लिए अप्लाई करता है जून के लिए, लेकिन उसको अलॉटमेंट मिलती है नवंबर में, तो यहाँ पे ये रीजनेबल टाइम पीरियड नहीं था तो वो अलॉटमेंट को रिजेक्ट कर सकता है। तो यहाँ पे ACCEPTANCE जो है that should be according to the mode prescribe, कि जो बताया जाता है कि आपने इसको इस तरह से एक्सेप्ट करना है तो उसी वे से एक्सेप्ट करना है। अगर उस वे से एक्सेप्ट नहीं किया गया या तो वो वैलिड ACCEPTANCE नहीं होती। जैसे सुरेंद्र नाथ वर्सेस केदारनाथ के केस में होता है, offer was made to B by A to sell his house for rupees one thousand, तो वो लिखता है कि अगर तुम इंटरेस्टेड हो मेरा घर खरीदने के लिए तो एफ को उसके एड्रेस पे लिखो अपनी ACCEPTANCE. बी जो है वहाँ पे अपना एजेंट भेज देता है जो कि एफ को पर्सनल मिलता है। तो यहाँ पे कोर्ट कहती है कि यहाँ पे कोई वायोलेशन नहीं है, ये वैलिड ACCEPTANCE है। Acceptor must be aware of the proposal at the time of the offer. जैसे लालमन शुक्ला वर्सेस गौरीदत्त का केस हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि जैसे जी का नेफ्यू जो है मिसिंग होता है, वो अपने सर्वेंट को भेजता है कि जा मेरे भतीजे को ढूंढ के ला, और उसके बाद उसके जाने के बाद रिवॉर्ड फिक्स करता है कि मैं पाँच सौ का रिवॉर्ड दूँगा। सर्वेंट डिस्कवर कर लेता है, लेकिन यहाँ पे ऑफर उसको कम्युनिकेट ही नहीं की गई, तो वो उसकी ACCEPTANCE किस तरह से देगा। Acceptance must be given before the lapse of offer. जैसे Union of India versus Gopal Chandra के केस में होता है कि पर्सन जो है अपना रेजिग्नेशन दे देता है, वो ऑफर है, तो वो अपनी जो रेजिग्नेशन का लेटर है उसको विड्रॉ कर सकता है ACCEPTANCE से पहले, क्योंकि जब आप रेजिग्नेशन देते हो तो एक कॉम्पिटेंट अथॉरिटी उसको एक्सेप्ट करती है। तो अगर आपने अपना लेटर ऑफ जो रेजिग्नेशन है विड्रॉ करना है तो वो आपने उसकी ACCEPTANCE से पहले विड्रॉ करना है। ACCEPTANCE जो होती है साइलेंस से इन्फर नहीं होती कि अगर हम कहें कि तुम मंडे तक जवाब नहीं देगा तो मैं सोचूँगा कि तुमने इसको एक्सेप्ट कर लिया, तो ये वैलिड ACCEPTANCE नहीं है। A offer you my car for rupees fifty thousand, अगर तुम टेन डेज़ के अंदर रिप्लाई नहीं करते हो तो मैं समझूँगा कि तुमने मेरी ऑफर को एक्सेप्ट कर लिया है। तो वहाँ पे भी चुप रहता है तो वहाँ पे कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता। तो इसका भी इफेक्ट होता है कि यहाँ पे ये वैलिड ACCEPTANCE नहीं होती। जैसे एक मैनेजर होता है रेलवे कंपनी का, तो उसके पास एक एग्रीमेंट आता है सप्लाई ऑफ द कोयला का, तो वो उस पर लिख देता है ACCEPTANCE, उसको दराज में रख के भूल जाता है, बट वो कभी पोस्ट नहीं करता, तो ये वैलिड ACCEPTANCE नहीं है।
कुछ सिचुएशन के अंदर क्या होता है कि जहाँ पे अगर साइलेंट भी रहते हो तो वो वैलिड माना जाता है। जैसे ऑफरी के पास रीजनेबल अपॉर्चुनिटी है चीज़ों को रिजेक्ट करने के लिए, बट अगर वो बेनिफिट लेता है तो it will amount to acceptance. जैसे काशी प्रसाद वर्सेस सजदी के केस में होता है कि एक रेंट जो टेनेंट है वो घर किराए पे रह रहा होता है, तो लैंडलॉर्ड उसको कहता है कि तेरा अगले महीने से रेंट बढ़ गया है, तो भी वो उसके अंदर रहता है, तो it means कि उसने उसकी जो उसकी साइलेंस है कि उसकी ऑफ़र को एक्सेप्ट कर लिया है। और जो ऑफ़र और ऑफरी के बीच में डीलिंग ऐसी होती है कि प्रपोजर के पास रीज़न होता है कि साइलेंस जो है यहाँ पे उसकी असेंट है, तो उस सिचुएशन के अंदर जो है वो वैलिड ACCEPTANCE मानी जाती है। और अगर ACCEPTANCE सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट है, जहाँ पे ऑफर या acceptance is subject to approval by certain person, तब तक कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनता जब तक कि वो उस स्पेसिफाइड बंदे से उसकी अप्रूवल नहीं आ जाती।